भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, Army Public School में जो 8000 वैकेंसी निकली है, जिसके बारे में मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं कि कितनी वैकेंसी हैं, क्या इसकी एग्जामिनेशन की डेट्स हैं, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस है। अब आपको जब इस एग्जाम की तैयारी करनी है तो एग्जाम के pattern और उसके syllabus के बारे में भी पता होना चाहिए, किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कहां-कहां से कितने कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो भी आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा मैं आपके साथ वो भी डिस्कस करूंगा कि कई सारे स्टूडेंट्स मुझे ये बोलते हैं कि जो Army Public School है इसकी जो वैकेंसी है वो सारी की सारी फेक होती हैं। चलिए उस पर भी थोड़ी सी डिस्कस करेंगे, उस पर भी मैं आपको बताऊंगा कि फेक है या फिर रियल है, ये क्या है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एग्जामिनेशन के pattern और syllabus के बारे में जान लेते हैं। देखिए ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूं, क्योंकि देखिए Army Public School में 8000 वैकेंसी आई हैं, लेकिन आप ये देखिए कि पूरी टीचिंग जो सेक्टर है, पूरी टीचिंग इंडस्ट्री है, पूरी जो आपकी टीचिंग लाइन है, इसमें मुझे कहीं तर दूर दूर तक छह महीने तक भी कोई वैकेंसी नहीं दिख रही है। कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो CTET पास कर रखे हैं, कई सारे हैं UPTET पास कर रखा है, एमपी टेट की तैयारी कर रहे हैं, कई सारे एग्जाम हैं, लेकिन वैकेंसी किसी के पास नहीं है, ना ही कोई वैकेंसी अगले छह महीने में मुझे आती दिख रही है। यहां पर थोड़ी सी छोटी सी उम्मीद ये है कि 8000 वैकेंसी Army Public School में आ गई है, तो बेहतर है कि आप इसकी तैयारी करें, इसके बारे में जानें, इसका फॉर्म अप्लाई करें। सारी चीज़ें मैं बता चुका हूं क्या क्या करना है, कैसे करना है, इससे पहले वाली वीडियो आप देख सकते हैं। चलिए एग्जाम के pattern और syllabus के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए यहां पर जो एग्जाम का pattern और syllabus है वो लगभग सेम रहता है टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी के लिए। यहां पर पीआरटी के लिए और टीजीटी पीजीटी के लिए जो पार्ट वन का एग्जाम है वो सेम रहता है, केवल पार्ट टू एग्जाम है वो टीजीटी और पीजीटी वालों के लिए रहता है, जिसमें आपको एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट चूज करना होता है, उसके ही प्रश्न आपको 90 यानी कि 90 क्वेश्चंस इस स्पेसिफिक सब्जेक्ट के आपको देखने को मिलेंगे। अब देखिए, अब बात कर लेता हूं जो पार्ट वन का जो एग्जाम है उसमें आपका जनरल अवेयरनेस पूछा जाता है, इसमें आपकी रीजनिंग पूछी जाती है, इंग्लिश पूछी जाती है, मैं अभी आपको बताऊंगा कौन कौन से टॉपिक पूछे जाते हैं। इसके अलावा थोड़ी सी साइकोलॉजी भी इसमें पूछी जाती है और हर एक सेक्शन से आपके 20-25 20-25 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आपके पास केवल 90 मिनट्स होंगे, यानी कि डेढ़ घंटा। डेढ़ घंटे में आपको 90 प्रश्नों को सॉल्व करना है। इसके अलावा ये भी आप समझ लीजिए कि यहाँ पर जो क्वालिफाई है इसको करने के लिए 50% मार्क्स का होना, इसमें लाना पेपर में जो स्क्रीनिंग टेस्ट आपका पहला एग्जाम होगा उसमें आवश्यक है। अगर आप हर एक सब्जेक्ट में हैं इसमें, है ना, ऐसा नहीं है कि एक सब्जेक्ट में है, हर एक सेक्शन में आपको 50% स्कोर करना ही होगा। आप हर एक सेक्शन में 50% स्कोर करना है। और इससे पहले ये ध्यान में रखिएगा कि 0.25 की इसमें क्या है, नेगेटिव मार्किंग है।
इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग भी है वन बाई फोर की, यानी कि एक क्वेश्चन आपने गलत, गलत कर दिया, यानी कि चार क्वेश्चन आपने गलत कर दिए तो एक सही प्रश्न भी आपका कट जाएगा। तो ये बात याद रखना, चार सब्जेक्ट आपसे पूछे जाएंगे टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी के लिए पार्ट वन में। जो पार्ट टू है वो टीजीटी पीजीटी के लिए होता है, उसमें स्पेसिफिक सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसमें आपकी टीजीटी पीजीटी वाले पेपर में 180 क्वेश्चन होते हैं टोटल, और 180 मिनट ही यानी कि तीन घंटे आपको दिए जाते हैं। याद रखिएगा सारे के सारे जो क्वेश्चंस होंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे और आपके ऑनलाइन टेस्ट इसमें होता है। कंप्यूटर आपको बिठा दिया जाएगा, कंप्यूटर पर बैठकर आपको सारे जो भी आंसर है वो टिक करने होते हैं, है ना। तो ये हो गया आपके सब्जेक्ट, ये मैंने आपको बता दिया टाइम नेगेटिव मार्किंग के साथ। अब देख लेते हैं इसका syllabus. Syllabus इंपॉर्टेंट है, इसकी तैयारी करने से पहले इसके syllabus के अकॉर्डिंग ही तैयारी करना। जब आप रीजनिंग पढ़ो तो उसमें आप सादृश्यता परीक्षण जो एनालॉगी है वो जरूर पढ़ना। इसमें क्लासिफिकेशन यानी कि वर्गीकरण आप जरूर पढ़ना, सीरीज यानी कि जो श्रृंखला है, कूट लेखन कूटवाचन है, ब्लड रिलेशन यानी कि रक्त संबंध, डायरेक्शन सेंस यानी कि दिशा ज्ञान परीक्षण, जो आपकी वेन डायग्राम है वो, अल्फाबेट सीरीज, सिटिंग अरेंजमेंट जो आपकी बैठने की व्यवस्था है वो सारी चीजें। तो ये सारे आप देख लीजिए रीजनिंग के टॉपिक हैं। इन रीजनिंग के टॉपिक से हर एक टॉपिक से एक दो एक दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा, है ना। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जनरल अवेयरनेस की। तो जनरल अवेयरनेस में आप पूरे एक साल का करंट अफेयर पढ़ सकते हैं, आप छह महीने का भी पढ़ सकते हैं। पहले ये होता है एग्जाम में कि छह महीने का करंट अफेयर पूछा जाता है, लेकिन अभी कोई वो नहीं है, एक साल का भी करंट अफेयर पूछा जा सकता है। तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज है केवल वही पढ़ना। जब आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज पढ़ोगे तो वो आपके जो इंटरव्यू होगा उसमें भी काम आएंगी। तो करंट अफेयर आप उनके लिए पढ़ना। इसके अलावा स्पोर्ट्स, history, Geography, पॉलिटी से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पॉलिटी में आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो भारतीय संविधान है उसको बड़े ध्यान से पढ़ना, वहीं से ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा इकोनॉमिक्स और टेक्नोलॉजी से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो जनरल अवेयरनेस का ये टॉपिक है, जनरल अवेयरनेस में से कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इंग्लिश देख लो आप, इंग्लिश में आपकी वोकेबलरी पूछी जाती है, तीन से चार नंबर के क्वेश्चन आपको वोकेबलरी से देखने को जरूर मिलेंगे। ग्रामर में आपकी पार्ट ऑफ स्पीच वगैरह पूछी जाती है, ये इसके टॉपिक है, आप जरूर याद कर लीजिएगा। एरर करेक्शन आपसे पूछा जाता है, और comprehension, antonym, synonym, fill in the blank, sentence rearrangement, सारे जो टॉपिक हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वो सारे इंग्लिश सेक्शन में पूछे जाते हैं, है ना। तो इनको भी आप जरूर पढ़िएगा। और इसके अलावा आपकी जो साइकोलॉजी है उससे भी कई सारे टॉपिक पूछे जाते हैं, जैसे डेवलपमेंट विकास से संबंधित पूछे जाते हैं। आपकी पेडागॉजी, टीचिंग और क्रिटिकल पेडागॉजी है उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टेक्नोलॉजी से पूछे जाते हैं, लैंग्वेज टीचिंग से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सोशियो कल्चरल थ्योरी आप जरूर पढ़ के जाना, इससे भी एक प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। क्लासरूम मैनेजमेंट से भी प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। ये सारे जो टॉपिक हैं इसको लिख लीजिए, ये सारे टॉपिक किसके हैं, आपके साइकोलॉजी के हैं, मेथोडोलॉजी के हैं, सारे टॉपिक्स हैं। ये सारे टॉपिक से एक एक दो दो क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ मैंने एग्जाम के पैटर्न और उसके syllabus के बारे में आपको बता दिया। अब बात आती है कि कई सारे लोग ये बोलते हैं कि जो Army Public School है उसकी जो वैकेंसी है वो फेक होती है। तो फेक पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। देखिए, आप ये देखिए कि आपके आगे छः महीने तक कोई वैकेंसी है टीचिंग सेक्टर में, टीचिंग लाइन में कोई वैकेंसी नहीं है, बिल्कुल सरकार एकदम सो चुकी है, उनको कोई मतलब नहीं है कि केवल पेपर करवा लेते हैं, UPTET करवा लो, CTET करवा लो, बच्चों से फीस वसूल लो, बारह सौ रुपये उनको देने पड़ेंगे क्योंकि उन, उन, उन्होंने बीटीसी बीएड कर रखा है, अब उसको वो लोग छोड़ तो नहीं सकते बच्चे, उनको देना ही पड़ेगा, तो इस वजह से बारह सौ फीस रख लो। तो इस तरह से यहाँ पर एग्जाम तो हो जाती है लेकिन कोई वैकेंसी नहीं है। Army Public School में वैकेंसी आई है तो ये एक उम्मीद है आपके लिए, इसकी आप तैयारी करें, इसकी आप परीक्षा दें, इसका आप इंटरव्यू फेस करें, वहां पर कई सारी चीज़ें आपको खुद को भी सीखने को मिलेंगी। ऐसा नहीं आपने इंटरव्यू दिया आपको कुछ सीखने को नहीं मिला, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, आप किस स्तर पर हो, आप कितने पानी में हो, क्या चीज़ें हैं वो उस पर। अब आर्मी पब्लिक जो स्कूल है उसमें होता है, बिल्कुल सही बात है कि आपकी जान पहचान या फिर ज़्यादा होती है, या फिर आर्मी वालों जो आर्मी वाले होते हैं उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दे देते हैं वो लोग, तो ये तो हर सेक्टर में होता है। आप कहीं भी देख लेना, किसी भी भर्ती को देख लेना, पेपर आउट होते हैं, अपने रिश्तेदारों से पैसे ले लेके लोग लगवाते हैं, कई सारी भर्ती फिर कोर्ट में जाती है, कई सारी चीज़ें होती हैं, तो Army Public School में भी होता है, है ना। तो उसकी टेंशन मत लेना, ये बात हमेशा याद रखना कि हंड्रेड परसेंट धांधली से या फिर हंड्रेड परसेंट वो अपने जान पहचान वालों को नहीं लेंगे, या फिर हंड्रेड परसेंट वो आपको भी नहीं लेंगे कि एग्जाम कंडक्ट करवा के। वो जब अपने जान पहचान वालों को प्रेफरेंस देंगे, उनका सिलेक्शन करेंगे, तो उसमें से फिफ्टी परसेंट या फिर जो भी वो करें उसमें से आप लोगों को भी बहुत सारे लोगों को जॉब देंगे। ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट जान पहचान वालों को ले लें, है ना। इसमें दिक्कत ये आती है कि कई सारे स्टूडेंट्स होते हैं कि एग्जाम पास करके बैठ जाते हैं, वैकेंसी का पता नहीं होता है। तो बिल्कुल आपको जो भी Army Public School है, जो एग्जाम स्टूडेंट्स आप में से जो दोगे, तो जैसे फ्यूचर में एक दो महीने बाद, छह महीने बाद कभी भी आ, किसी भी Army Public School में अगर वैकेंसी आती है तो आपको बिल्कुल सूचित कर दिया जाएगा। Sarkari अध्यापक चैनल पर आप SUBSCRIBE करके इसके जो बेल आइकॉन है उसको ऑल पर सेट कर लो। ऑल पर सेट कर लोगे तो आपको हर वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा और कोई भी सूचना होगी तो हम आप तक पहुंचा देंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सी वीडियो थी दोस्तों syllabus exam pattern के रिगार्डिंग। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें, पहली बार है तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।